प्रम्पिता प्रमात्मा पूर्ण ब्रह्म भगवान कवीर साहिब की असीम करपासे प्रिभासा प्रभू की सर्वभक्स समाज के समक्स पहुंचे इस सत ज्यान को सर्वन करके तथा टीवी के उपर देखकर हजारों की संख्या में भगतात्माओं के शर्दावरे पात्र तथा साथ में टेलीफॉन के मादन से हमें उनके हर्दे की पुकार हर्दे से की हुई परसंसा हमारे पास पहुंची साथ में उनकी वी नमर संकाएं भी आई वी नमर भाव से उन्होंने प्रार्थना की कि जो आपने सास्तों के अधार पर ये सत ग्यान समाज को दिया है इसके लिए हम बहुत आभारी हैं। ऐसा सवच ऐसा सत्यान ये अभी तक कहां छुपा रहा इसका कारण क्या रहा ये हमारा दुन भागे रहा कि अभी तक हमें ये सत्यान नहीं पता चला जब कि सभी सास्त्रों में और जो का तो प्रमाण मिला अब ऐसे भगताद्माओं कि अगर संकाओं का समादान नहीं को पाया तो ये संका रूपी काटा फिर इस भगती रूपी मारग में बादख बन जाता है इसके लिए सर्वापर्थम श्रिष्टी रचना का ज्यान होना बहुत जरूरी है जब तक हम श्रिष्टी रचना को डंग से नहीं समझ पाएंगे तब तक हम इस सत्य ज्यान को नहीं कैच कर सकते नहीं पकट सकते नहीं समझ सकते श्रिष्टी रचना के बारे में अभी तक समाज को अगत समाज को अपना कोई समाज नहीं है कोई धर्म नहीं है हमारा एक ही धर्म है मानो धर्म और जीव अपनी जाती है ये सबसे पहले हमने याद रखना चाहिए जीव हमारी जाती है मानो धर्म हमारा हिंदो, मुस्लिम, सिख, इसाई ये धर्म नहीं कोई नहारा है हम एक पिता की संतान है हमारा एक ही बाप है को कुल मालिक, पूर्ण प्रमाद्मा और पिछले त्यास को अगर हम देखे उसमें ना कोई हिंदू था ना मुसल्मान, ना सिख, ना इसाई आज हम कोई हिंदू बना हुआ है इस मानो शरीर के समाप्थ होने पर भक्ती ही इन प्राणी अपने संसकार वस कभी पसू बन जागा, कभी पक्षी बनेगा कभी पानी के जल्चर बन जाएंगे जब हम पसू होंगे तो हमारी पसू जाती होगी और जब हम पक्षी होंगे तो हम पक्षी जाती के प्राणी होंगे और ये भी हो सकता है कि हमारा कोई पुन संसकार बचा हुआ हो पुनर जनम मानों का हो तो हम कोई हिंदू है वो मुसल्मान के घर जनम लेगा क्योंकि हमारे पिछले संसकार रले मिले हैं अलग नहीं है शिक दर्म लगबत 300 वर्ष पूरव दसमें गुरु गोविन सिंग जीग के दोवारा ये निर्मित हुआ इसका उत्थान हुआ है उससे पहले सब हिंदू थे उनके पिछले नाम राजा राम किरपा राम राम चंदर चंदरभान इस परकार के हैं तीन चार पीड़ी से पूरव के जितने पूरवज हैं वो इन नामों पर हैं ऐसे ही इससे पहले मुसल्मान धर्म नहीं था हदरत महमन जी ने एक विशेश पवित्तर मारत बनाया था भक्ती का लेकिन आने वाले समय में इसम बहुत रूटिया बन गई ऐसे ही पहले इसा जी ने एक निर्मल बन समाज त्यार किया था उससे पूरव अबराहिम जी ने ऐसे ये आदम जी आदम जी से पहले हिंदू धर्म था और हिंदू से पहले केवल आरिये हुआ करते थे कोई धर्म नहीं था अब हमने ये विचार करना पड़ेगा कि हम दो नहीं हैं जब से जहां से भी बक्तिस प्रारम होती है वो निर्मलता के आधार पह है बीडी, श्राप, मास, तमाखू उसमें कभी प्रियोग नहीं होता और केवल एक परभू की ही साधना प्रारम होती है आने वाले समय में उसमें त्रूटियां आ जाती है मनमुखी गुरू लोग उसमें धेर सारी त्रूटियां पैदा कर देते हैं और जिसके कारणों समाज का प्रारूप बदल जाता है भगत समाज का उस धर्म का एक प्रारूप बदल जाता है वास्तविक्ता नहीं रहती फिर ऐसे ही सदियों प्रांट फिर ये मारग प्रारूप होता है उसमें प्रारूप करता को कठनईयां वस्याती है समाज समझता है कि ये निंदक है सभी को किसाधनाओं को गल्ब बता रहा है बिल्कुल नहीं गलत उनको लगेगा ये मारग जिनको स्वन सास्त्रों का ग्यान नहीं और उनके गुर्देव अधूरे है जिन्होंने आज तक ये नहीं बताया कि ये सिरिष्टी कैसे रचीगी जबकि सास्त्रों में भी दुमान है ये सारा ग्यान अब सबसे पहले हमने सिरिष्टी रचना का सही ग्यान होना चाहिए तो अब अद्दास आपको सिरिष्टी रचना बताना चाहिएगा सर्वा पर्थम केवल एक ही प्रभू था उसका नाम कवीर है वास्त्वी नाम उस प्रमात्मा का कबीर है वो अनामी लोग में अके लोग में रहता था और वहीं पर हम सब जीव उसी प्रमेश्वर कबीर में समाई हुए थी उसके बाद उस प्रमात्मा ने स्विम परगट होके अर्थाथ अपने उस अनामी लोग में स्विम ही तीन नीचे के लोगों की और रचना की अगम लोग फिर अलख लोग और नीचे का सत लोग फिर सत लोग में आकर के उस प्रमेश्वर ने अन्य रचना की श्रवापर्थम एक सबत से सोल है दवीपों की रचना की उसके बाद सोल है सबत फिर उचारण किये उनसे अपने सोल है पुत्रों का निर्माण किया उनकी सबत से उत्वत्ति की वचन से और उनको उन सोल है वीपों में रहने की आग्यादी उनमें से एक उत्र अजिन्त को उस सत पुरुष ने क्योंकि सत लोग में उपमात्मक नाम उसी कबीर प्रमेश्वर का सत पुरुष नी अक्सर पुरुष परम अक्सर पुरुष सबद सुरुपी राम अकाल मूरत पुर्ण ब्रह्म ये उनके उपमात्मक नाम है और वास्त्विक नाम उस प्रमेश्वर का कवीर है सत लोग के अंदर सत पुरुष ने अपने पूतर अचिन्त से कहा के आप यहां की अन्य स्रिष्टी रचना को करो मेरी सक्तित है अचिन्त ने अपनी सबसुक्ति से अक्सर पुरुष परव्रम की उत्पति की और उससे कहा के मेरा सह्योग दो यहां सत लोग में अन्य स्रिष्टी रचना करने का अक्सर पुरुष अर्थात यह परव्रम एक सत लोग में बने हुए मान स्रोवर में उसके अंदर अम्रत जल है सत लोग के अंदर जल अम्रत है उस अम्रत रोवर में परविश कर गए और वहां आनंद से विश्राम करने लगे अक्सर पुरुष को निद्रा आ गई सत लोग के अंदर स्वासों से सरीर नहीं है काफी समय तक सोते रहे तब सत पुरुष ने अपनी सबसक्ती से एक अंदा जल अम्रत रताव से एक अंदा बनाया और उसमें एक आत्मा परविश की उस आत्मा समेत उस अंदे को उस जल में डाला अम्रत स्रोवर में उस मान स्रोवर में वो अंडा गड़ गड़ करता हुआ नीचे जा रहा है तो अक्सर प्रश अर्थात इस्पार प्रम की निद्रा भंग हुई जब ही कोई अधुरी निद्रा से जागता है उसके अंदर कुछ कोप होता है अब जो ही उसने अपनी कोप सहीत द्रश्टी से देखा कि मेरी निद्रा किसने बंग कर दी तब उसका वो कोप उस अंडे पर पड़ा अंडा तो हाग हो गया उसमें से ये प्रह्म निकला चरपुरस प्रह्म अर्थात चरपुरस इसी को जोट सुरूपी निरंद्र वास्तों इसका नाम कैल है कैल और यही आगे चलके काल कहा हाँ ये आने वाले इसी विवरण में आपको ग्यान होगा आकासवानी सत्पुरस ने की कि तुम दोनों बहार आओ अक्सर पुरस तुम निंद्रा में थे और आपके बिना यहां स्रिष्टी नहीं रची जा रही थी तुम दोनों बहार आओ और तुम्हें जगाने के लिए सारी किरिया की गई और तुम दोनों के दोनों अजिन्द के लोग में रहो ऐसे आदेश प्रभु का पाक है वे दोनों के दोनों अजिन्द के लोग में रहने लगी कौफी समय तक उसके बाद हम सभी की उत्पत्ती कवीर प्रमिश्वर ने उसी सत्पुरस ने अपने सबद सक्ती से हम सब की उत्पती वहां पर की कुछ दिनों के बाद इस चर्पुरस के अर्थात ब्रह्म के मन में एक खरपतवार उपजा इसके मन में ये आया कि मैं अपना अलग से रज बनाऊंग। मेरे अन्य भाई सब एक एक दुविव में रहते हैं और हम दो यानि अचिंद और ब्रह्म और साथ मैं ये अक्सर पुरस पर ब्रह्म भी हम एक ही दुविव में रह रहे हैं मैं अपना अलग राज्य चाहूंगा। इस उदेशय से ब्रह्म ने चर पुरस ने जोच रोपी निरंदन ने सत्तर युग तक अलग से एक पैर पर खड़ा हो गए तपश्या की। जब ये तपश्या कर रहा था हम ये सभी आत्माएं जो आज काल के लोग में दुख पा रहे हैं। चाहे आज कोई देव बना है, चाहे कोई महादेव बना है, चाहे आज कोई सुकर बना है, चाहे कोई गधा बना है, चाहे कोई राजा बना है, चाहे कोई रंक बना है, पसु या पक्सी बना हुआ है, ये सभी की सभी आत्माएं हम इस काल के उपर अर्थात इस ब्रम के उपर आसक्त होगे और यही बिमारी आज हमारे अंदर विद्वान है यही परक्रिया जैसे यह नादान बच्चे किसी हीरो और हीरोईन को देख के उसकी अदाओं के उपर इतने आसक्त होते हैं ओ जाते हैं कि वो अगर आसपास कहीं किसी सहर में वो हीरो वो अभी नेता या अभी नेत्री आ जावे लाखों की संख्या में उनके दर्शनार्थ भीड उमड जावे और लेना एक नदेने दो कुछ मिलना नहीं उसे ऐसी हमारी विर्थी वहाँ बिड़ी थी सत लोग में हम वहाँ रहा करते थे अपने बिड़ा के पास कोई दुख नहीं था कोई मर्दू नहीं थी हमारे प्रिवार थे हम प्यार से रहा करते थे लेकिन वहाँ हम अपने पती भरता पत से गिर गए अपने मूल मालिक उस पूर्ण ब्रह्म जो सद सर्वा सुखदाई सुखदाई सदा सहाई आत्मा का आधार वास्तोम भगवान है जो जीव को दुखी नहीं करता जलम मर्ण के कस्टमर नहीं डालता उत्ते और गदे नहीं बनाता उसको छोड़के और हम इस काल यारी ब्रह्म के उपर आसकत होगी जब इसने सत्तर युग तब कर लिया तब पूर्ण प्रमात्मा ने पूर्ण ब्रह्म ने सत्थ फुरुष ने पूछा भी क्या चाहता है तू काल कैल क्या चाहता है ब्रह्म तू क्या चाहता है तब इस जोच्छ रोपी नरेंदे ने कहा कि पिताजी ये सथान जहां मैं रह रहा हूँ ये कम है मुझे अलग से राज़ितो तब उस पुर्ण ब्रह्म ने इस ब्रह्म के तब के बदले में 21 ब्रह्म पर दान कर दिये जैंसे 21 पलाट दे देवे कोई साहु कार पिता अपने पूतर को 21 ब्रह्म ब्रह्म को बाग है ये जो तरेंदन बड़ा प्रसंद हुआ कुछ दिनों के बाद इसके मन में आया कि इस में कोई अन्य रचना करूँ उसके लिए कुछ समान पिताजी से मांगू इसने सत्र युक तब फिर किया तब सत्पुर्ष ने पूछा कि आप क्या चाहते हो आपको 21 ब्रह्म पर दान कर दिये तब इस ब्रह्म ने कहा कि पिताजी इस में कुछ रचना करना चाहता हूँ किर्पा रचना करने की सामगरी दीजिए सत्पुर्ष ने इस ब्रह्म को पांस ततव और तीन गुन परदान कर दिये इसके बाद इस ने सोचा कि ब्रह्म ने सोचा कि इस में जीव भी हो मेरा अकेले का मन नहीं लगता इस उदेशे से 64 युग तब फिर किया तब सत्पुर्ष ने पूछा कि क्या चाहता है जोत्रदन अब तो तुछे मैंने जो वांगा सो दे गिया तब ब्रह्म ने कहा पिताजी किर्पा मुझे जीव परदान करो मेरा अकेले का दिर नहीं लगता है उसमें पूर्ण ब्रह्म सत्पुर्ष कबीर परमेश्वर ने कहा कि जोत्रदन तेरे तब के बदले में रज दे सकता हूँ और ब्रभंड चाहिए वो दे सकता हूँ परंतो ये अपनी प्यारी आत्मा अपना अंस नहीं दोंगा तुझे ये तो तेरे किसी भी किरिया धरम धार्मे किरिया से तब से किसी भी जब से नहीं दोंगा हाँ यदि वो स्व्यम कोई जाना चाहता है अब सव इच्छा से कोई हनस आत्मा कोई भगत आत्मा तो मैं सभी करती दे सकता हूँ नहीं तो मैं अपनी इच्छा से नहीं कोऊँगा ये मैं नहीं दे सकता इस बात को सुनके ये ब्रह्म चरपुरश जोट सुरूबी नरंजन अर्था जो बविश्या में फिर काल कहलाया हमारे पास आया आज हम जितने भी ये दुखी आत्मा इस काल के एक इस ब्रह्म आया और हमसे कहा कि मैं वहां अलग से ब्रह्म लिये हैं मेरे पिताजी से अपने तब के बदले में वहां ऐसे स्वरक बनाओंगा महस्वरक बनाओंगा और ऐसे दूद्हों की नदी बहाओंगा जरने बनाओंगा क्या आप मेरे साथ चलना चाहते हो तब हम सभी ने जो यहां काल के 21 प्रमेंटों में पीडिते हैं कहा कि यदि पिताजी हमें आ गया दें तो हम चलने को तयार हैं इस बात को सुनके जोट्सुरूपी नरंजन कबीर प्रमात्मा के पास आया और उसे कहा कि पिताजी कुछ आत्माएं हमारे साथ चलने को तयार हैं सत्पुर्ष से कहा इस काल ने ब्रह्म ने कि पिताजी कुछ आत्माएं मेरे साथ चलने को तयार हैं उन्होंने सेमती दी है तब पूर्ण प्रमात्मा सद्पुर्ष अर्थात कबीर देव ने कबीर साहिब ने कहा कि यदि वो मेरे सामने सवीकर्थी देंगी जितने भी आत्माएं हैं जो तेरे साथ जाना चाहते हैं तो मैं उनको आग्या दे दूँगा ऐसा कहकर के सद्पुर्ष हम सभी आत्माओं के पास आया जो आज काल के लोग में कैद में बंद हैं सद्पुर्ष ने उस अकाल मूरत ने सबत सरूपी राम ने आमसे पूछा कि जो आत्मा इस ब्रह्म के साथ जाना चाहती हैं वो अपनी सेमती व्यक्त करें उसमें हम सभी घबरागे और नहीं हीमत पड़ी अपने पिता के सामने सभी करती देने की उसमें एक आत्माने सर्वा पर्थम हीमत किया डेयर किया और कहा के पिता जी मैं इस ब्रह्म के साथ जाना चाहता हूं उसकी देखा देखी फिर हम सभी ने सभीकर्टी दे दी और जितनी भी आत्माएं उसमें सभीकर्टी दी थी सभी कभीर साहिब ने उनके नमबर नोट किये और जिसने सर्वापर्थम संबती दी थी उस आत्मा का भी नमबर नोट किया और ब्रह्म से कहा कि ब्रह्म आप जाओ अपने लोग में अब इन सभी आत्माओं को मैं विधीवत तेरे लोग में फिचूँगा ऐसा कहकर कि सत्पुरुष ने अपनी सबद सक्तिते उस पर्थम सविकर्ती देने वाली आत्मा को एक लड़की का रूप बना दिया उर्ष को उसके अंदर एक सबद सक्ति दे दी और हम सभी जीव आत्माओं को उसे परकर्ती देवी भी कहते हैं अस्तंगी भी कहते हैं और वही महा माया भी कहलाई यहां 21 वर्भंड की इस देवी को उत्पन किया अर्थात उस आत्मा का लड़की बनाया फिर हम सभी आत्माओं को जो 21 वर्भंड में आए हुए हैं उसके अंदर परवेश कर दिया इस लड़की के सरीर में परकर्ती देवी के सरीर में अर्थात इसको अध्धा माया भी कहते हैं और यही आगे चलके तर देवं की माता कहलाई परवेश कर दिया और कहा के बेटी तेरे को मैंने सबसक्ति दे दी है और जितने भी जीव काल कहे ब्रह्म कहेगा तू बना देना एक बार मुख से उचार्ण करेगी उतने ही नर और मादा ये जोड़े उत्पन हो जाऊंगे अपने पोतर सहजदास से कहा सहजदास जाओ अपने बेहन को उस जोट सरुपे नरंजन के पास छोड़याओ और उसको बताना कि इस लड़की को इस परकर्टी डेवी को अध्धा माया को मैंने सबस सक्ती दी है ये जितने जीव तू कहेगा ये बना देगी और जितनी आत्माओं ने सभी कर्टी दी थी वो सभी इसके अंदर प्रवेश्च कर रखी है सैजदास परकर्टी डेवी को लेकर अध्धा माया को लेकर जोट नरंदन के पास आया उसके पास छोड़ दिया और कहा कि पिता जीने ऐसे ऐसे कहां है इस लड़की के पास सबस सक्ती है और जितने जीव तू कहेगा ये नर और मादा अपने सबद से उत्पन कर देगी ऐसा कहकर के सैजदास अपने लोक में लोट आया अपने दवीब में आ गया युवा होने के कारण लड़की का रोप निखरा हुआ था इस जोट्स रोप नरजन प्रहम अर्था सरपुरुस के मन में नीचता उत्पन हुई जिस जो आज सब जियों में विद्मान है वही व्यर्ती वही प्रकिरिया वही ये बुरी आदत युवा लड़की को देखकर उसके साथ बद बहार करने की चेश्टा इस्चर पुरुस ने अर्थात जोट्स रोपी नरजन ने की लड़की ने प्रकिर्ती देवी ने कहा कि जोट्स नरजन तु होस में आजा तु और मैं एक ही पिता की संतान है पहले तेरी उत्पती हुई उन्ही के सबदत है अंडे में और उन्ही ने मुझे उत्पन किया तू और मैं बेहन और भाई है बेहन भाई का ये करम पाप का भागी होता है तु मान जा मेरी बात जोद नरजन ने एक भी बात उस लड़की की नहीं सुनी और मदहोस होक है विशेवासना के वस होक है काम वस होक है उस लड़की को पकड़ने की तेस्टा की दुश करम करने के लिए लड़की ने अपनी इज़त बचाने का और कहीं सथान ना पाक है जो ही उस काल ने जोद सुरूपी नरजन ने चरपुरश ने ऐसे मुखोला हुआ था आलिंगन करने के लिए ऐसे बाजू पहलाई थी उसी समें लड़की ने छोटा रूप बना सुक्सम बहुत सुक्सम और उसके पेट में चली गई अपनी इज़त रक्षा के लिए वहां से अपने पिताक से पुकार की है प्रम पिताप है सत्पुरस है कबीर प्रमेश्वर मेरी रक्षा करो इस परकार मैं काल से अपनी इज़त रक्षा के लिए इस ब्रह्म से अपनी इज़त रक्षा के लिए इसके पेट मैं परवेश्वर और मुझे आकर मेरी रक्षा करो मुझे बचाओ इससे उसी समय कबीर प्रवेश्वर ने अपना ही दूसरा रूप अपने पोत्र योग संतायन अर्थात योग जीत उसे जोग जीत भी कहते हैं योग जीत का रूप बना के काल के 21 प्रमंड़ों में प्रवेश्वर प्रगठ हुए और कहा के जोच सुरूपी नरंदिन तुने जुलम कर दिया आपने ये ऐसा जुलम कर दिया ऐसे करम करने वाले पाप आत्मा को इस सचे लोग में ये सराप ये करम ये पाप लगता है कि एक लाख जीयों का मनुसरीर धारी जीयों का रूज आहार करेगा और सवा लाख की उत्पत्ती करेगा पताजी ने आदेश दिया है मुझे कि आप यहां से निकल जाएए अपने एकिस बर्मंट को लेकर और लड़की को उसके पेट से निकाल दिया परकरती देवी को इस बर्म के पेट से निकाल दिया और उनको एकिस बर्मंट समेथ और दोनों को वहां से निसकासित कर दिया और कहा के परकरती तूने सुन अपने पेर पर कवाड़ा मारे अपने पिता से दूर होगी तू अब इसकी सदा तू ही पावेगी और जाओ यहां से एकिस बर्मंट लेकर अपसे ले जाओ इस इतना कहते ही एकिस बर्मंट वाईयो वियान की तरह है वहां से चल पड़ा और वहां से सत लोग से 16 संख कोस की दूरी पर नील पड़म संख यही 16 मिलियन 16 संख कोस की दूरी पर यह 21 बर्मंट आ करके सथिर कर दिये कभीर परमेश्वर ने अपनी सक्तित है अब इस जोट सुरोपी निरंदन के मन में फिर यही नीचता फिर उठी और कहा के अब मेरा कौन क्या विगाड़ सकता है अब मैं मन माना करूँगा उस लड़की ने परकरती देवी ने फिर प्रांथना की कि जोट निरंदन अब भी तू मान जा पहले तो आप और मैं एक ही पिता की संतान है और दूसरे मैं तेरे पेट से होकर आई हूँ ये करम अब मैं तेरी बेटी बन गई पर्थम तो बेहन और भाही का ये बाप करम महा बाप का कारण और दूसरे मैं तेरी बेटी हूई आपके पेट नहों काई और बाप बेटी का ये जुलों अच्छा नहीं मान जा मेरी बात मेरे पास सब सकती है पिता जी की दीवी और जितने जीव तो कहे का मैं बढ़ा दूँगे लेकिन इस जोट सुरुपी निरिंजन ने एक भी बात नहीं सुनी उस पर किर्टी गेवी की दुर्गा की जवरदस्ती साधी की और एक ब्रम्हंड में एक ऐसा सथान बना रखा है इस काल बगवान ने ब्रम बगवान ने वहाँ पर ब्रम्हन लोग कहते हैं उसको उस ब्रम्हन लोग के अंदर इसने तीन सथान बना रखे हैं एक रजोगन परधान एक सतोगन परधान और एक तमोगन परधान जब ये सतोगन रजोगन परभावी तक सेतर में इस दुरगा को अपने पत्नी के रूप में रखता हुआ वहाँ रहता है उसमें जो उतर की उत्वतिक होती है उसका नाम ब्रम्हा रख देता है उसको रजोगन बढ़ा देता है उसके बाद ये दोनों उस सतोगन पर आ जाते हैं जो सतोगन परभावीत होता है वहाँ पर जो पूत्र उत्पन होता है उसके अंदर सतोगन आ जाते हैं उसके अंदर सतोगन आ जाते हैं और उसका नाम ये विश्णू रखते हैं दीशने स्थान को तमोगुन प्रभावित बना रखा है, वहां रहकर अब इसी परकर्टी देवी दुर्गा के साथ जो पुतर उत्पन करता है उसका नाम रूदर संगतर शीव रखता है ऐसे ही हर्वर्वंट के अंदर इस काल भगवान ने ब्रह्म भगवान ने ये ब्रह्म लोक बनाई है और वहां पर ये ऐसे ही कुछ समय के लिए परकर्टी देवी को अपने साथ रखता है और उसके बाद वहां से अंतरध्यान हो जाता है अब जब इस ने इस लड़की को परकर्टी देवी को बदनदर से देखा था और ये लड़की परकर्टी देवी ने इसके पेट में सर्ण पाई थी जोत नरदिन के पेट में और फिर सत्पुर्श ने अपने पूतर जोगजित का रूप बना करके आकर उसको निकाला था उस दिन से इसका नाम काल पड़ा कहा था कि आज से तिरा नाम काल होगा और एक लाख जियों का मनुसरी धारी प्राणियों का रोज आहार करेगा और सवाला की उत्पती किया करेगा ये वहाँ पर सत्लों के अंदर ऐसा दुसक्रम करने वाले को सबतर पाप लग जाता है अब जोन्स रूपी डरंजन काल ने अपनी पतनी से कहा कि मैं ऐसे सथान पर रहूँगा जहां पर कोई नहीं आ सकता और आज के बाद मैं किसी भी बीश ब्रभंट के अंदर किसी भी व्यक्ति को किसी भी प्राणी को आकार रूप में दर्सन नहीं दूँगा मुझे निराकार समझा करेंगे लेकिन मैं अपने वास्त्विक रूप काल रूप में अपने 21 में ब्रभंट में रहा करूँगा वहाँ पर कोई नहीं आ सकता ना परमा आ सकता ना विशनों आ सकता ना सिव आ सकता और नहीं कोई वेदों में के अनुसारसाद ना करने वाले सादक आ सकते मैं वहां रहा करूँगा और सरवाय कारिये में गुपत रूप से किया करूँगा तब परकरती देवी ने कहा कि निरंजन मैं तेरे वस्व होगी अब कुछ भी नाज नचा इतने बड़े ब्रहंडों को इन पीश ब्रहंडों को मैं कैसे चलाऊंगी एक इस तरी की जाती और तुम मुझे छोड़कर जा रहा है कहता मैं आज के बाद किसी को दरसन दूगा तब जोद सरूप नरंजन अर्थात इस काल भगवान ने हमने कहा कि प्रकृती चिंता ना कराए जो कुछ भी करूँगा वो मैं ही करूँगा तुम तो निमत मातर होगे और ये बच्चे ब्रमा विश्व महेश ये भी केवल निमत होगे इन सब का रिमोट मेरे पास होगा सब कारिये मैं करवाऊंगा तु चिंता मत कर और जब ये बच्चे थोड़े से स्याने हो इनको अचेत कर देना जब ये बल अवस्था से उपर उठे इनको अचेत कर देना और मेरा भेत मत बताना ये समझ ले ना जान से अगर मेरा भेत तुने इनको बताया तो मेरे से बुरा नहीं होगा ऐसे उसको ड्रा धवका दिया इस परकार ये काल उसके बाद निराकार कहलाता है लेकिन ये आकार में अपने उस काल लोक में विद्मान रहता है जब ये बच्चे बर्माविश्णों महें से आने हुए तब तक इनको अचेत रखा गया जब ये श्याने हुए उसमें बर्मा को कमल के फूल पै विश्णों को से सैया पै और शिव को एक कैलास परवत पै इनको बिहोस रखा हुआ था और फिर वहाँ पर सचेत कर दिया सबसे पहले बर्मा को कमल के फूल पै इसी स्व्यम बर्म ने काल ने अपने ही नाभी से एक कमल परवट किया वो महा विश्णों महा बर्मा महा सिव रूप में तीन रूप में बर्म लोक में रहता हर बर्मण के अंदर उसमें बर्मा को उसकमल के फूल पर रख दिया बर्मा को ये नहीं मालूम के में कहां से उत्पन हुआ कौन मेरा मा है कौन मेरी पिता है उसके बाद आकास वानी हुई कि तुम तब करो बर्मा ने एक हजार वरस तक तब किया फिर आकास वानी हुई कि सिर्ष्टी करो तब बर्मा ने सोचा कि मैं कहे कि सिर्ष्टी करो सब जगे जल ही जल है कहीं पर्थवी द्रिष्टी गोचर नहीं हो रही है इतने में मधू और कैटब नाम के दो राकस कालन प्रेरित करके और बर्मा की और भेज़ दिये बर्मा डरके मारे उस कमल के फूल के डंठल को पकड़के नीचे उतर गया बहुत सपीटता है नीचे जब आया तो उसी जल के उपर एक से सही आप है चतर भुज रोप में एक व्यक्ति सो रहा है उसके हाथों में संक चकर गदा पदम है जब बर्मा वहां पहुँचा उसी से में उस वो बर विश्णु जी थे जो त्रिलोग की है विश्णु विश्णु जी थे उन में से एक सक्ती निकली वो आकास में चागी उसमें ये बर्मा विश्णु जी होंस में आए इतने में मधु और कैटब भी पहुँच गे मधु और कैटब के साथ भगवान विश्णु ने पांच हजार वरस तक युद किया वो नहीं मरे फिर उस सक्ती ने जो आकास में चाई थी एक लड़की का रूफ बनाया देवी का और मधु और कैटब को मोहित किया अपनी और आकरसित किया अपनी कलाओं से अदाओं से जब मधु और कैटब उस लड़की की तरफ देखने लगे तो विश्णु जीने पीछे से उनकी गर्दन पकड़के दोनों को मार डाला अर्थात पांच हजार वरस तक भगवान विश्णु से दो राक्सस नहीं मरे वो भी तब मरे जब उस माता ने सहोग दिया उनको अट्रेक्ट कर लिया आसक्त कर लिया इस से दो बाते सिद होती है कि ये समरत नहीं है जब पांच हजार वरस तक दो राक्सस नहीं मर पाए बगवान विश्णु से अब बिर्माजी और विश्णु दो थे इतने में रुदर अर्थात ये सिव भी वहीं परगट हो गया बिर्माजी देवी भागुत महा पुरान में बताता है कि मैं फिर हम तीन होगे बिर्माजी विश्णु और सि तब देवी ने कहा कि तुम तीनु देवता अपने अपने कारिये को ध्यान से सुनो और उस पर सनलगन हो जाओ बिर्माजीओं की उत्पती करवावावन को रजोगन प्रभावित करके ये केवल इतने ही बिर्माज है और विश्णु फिर इनके आपस मैं साथिती बनाए रखा है मुव ममता मैं फसाए रखा है ये विश्णु जी की डूटी है और सीव की डूटी है कि ये सहार करे तब इन तीनों ने कहा कि हे माई हे देवी कहीं पर परत्वी नजर नहीं आ रही है और परत्वी के बिना प्राणियों की स्रिष्टी, स्थिति और संहाथ असंभाव है तब वो देवी मुस्काई और कहा कि तुम इतने में एक विमान आया और कहा कि तुम तीनों के तीनों इस विमान में बैठो और चिंता मत करना गबराईयों मत उसमें ये तीनों के तीनों विर्मा विष्णों महिस विमान में प्रविश कर गए विमान मन की गती से चला पहुत तिवर गती था कहां पहुंचा प्रहम लोक में पहुंचा जहां पर ये काल भगवान तीन रूपों में रहता है जहां इनकी उत्पत्ती की जाती है विर्मा विश्णु महिश्की और वहाँ पर कोई नहीं जा सकता ना वेद विधी से किसी साधनात ना तप से ना यक से ना हावन से किसी परकार से नहीं जा सकता ना किसी जब से वहाँ पर तेहिए अपनी केरबा से ही ले जा सकता है ये काल भगवान सोच अलसी दर करके वहाँ जाकर के इनोंने क्या देखा एक इंदर देखा वहाँ पर है क्योंकि वह महास्वरक के अंदर एक महा इंदर है उसके बाद फिर आगे विमान गया वहाँ एक बर्मा देखा जब बर्मा दूसरा बर्मा देखा तो सीव और विश्णू बिर्मा जी शे पूछने लगे के है चतुरानन ये तूसरा बिर्मा कौन है तब बिर्मा जी ने कहा मुझे नहीं मानू ये कौन है उसके बाद विमान आगे चला फिर क्या देखा के एक तरने तरदारी बगवान शीव दूसरा देखा जो नंदी विर्षक पर सवार थे हाथ में तरसोल लिये हुए थे उसके बाद इनका विमान आगे चला वहाँ पर क्या देखा के एक विश्ण ओर थे और वहाँ बहुत सुंदर विश्ण लग्समी का एक भावन था उसमें बहुत एस्वरिय के सादन उपलब थे उसके बाद विमान आगे पहुँचा कहा गया एक माई बैठी थी जिसके स्रीर में जैसे हाजारों विजलिया चमक रही हो इतना तेज था इतना नूर था और वो परकर्ति देवी थी ये बर्मा विश्णु महिस की मा थी मा है जो इन्होंने देखी विमानव वहां रुका देवी एकली साल भावन के अंदर विराजमान थी तब उसे ने कहा कि तुम तीनों के तीनों जहाज से नीचे उतरों हम नीचे उत्रे बर्मा विश्णु महेश बर्मा बता रहा है देवी भागत महापुराण में नीचे उत्रे तब विश्णु जी ने ध्यान से देखा और कहा कि ये तो अपनी मा है इस माई के दर्सन मैंने किये थे जब मैं बालक था छोटा सा था जब मैं बालक था छोटा सा था तब मैंने इस माई के दर्सन किये थी इससे सवसिद है कि इनका जनम है और ये तीनों की मा है तब बर्मा विश्णु और शिव ने तीनों ने स्विकार कर लिया कि ये ही अपनी जननी है तब शिव जी कहते हैं है माता जब आप गर्मा को उत्वपन करने वाली आप हैं विश्णु भी जब आप के वालक हैं तो ये तीसरा भी आप ही का बच्चा है आप ही हमें गुप्त भेदनी बता रहे थे अब हमने आप ही की किर्पा से ग्यान हुआ अब इसका प्रमान आपको सबसे पहले देवी भागुत महापुराण में देता हूँ पहले आपको देवी भागुत महापुराण से पर्थम सिव पुराण को दिखाता हूँ उसके बाद फिर आपको देवी भागुत महापुराण दिखाऊंगा और ये सास्तर पहले से उपलब थे कोई आजदे नहीं बना इस दासने क्योंकि जितने हमारे अभी तक सास्तर विज रहे वो अलपज थे अधुरे ग्यान युक्त थे वो उन कोई सत्मारक का पता नहीं था इसलिए हमारे सभी पुर्वजों को बूद बना दिया गीता विर्द साधना करवा के गीता में लिखा है कि देवी देवताओं की पूजा मत करो विर्मा विष्णों महिस की पूजा तक भी नहीं करनी है तिन्नों गुणों की भग्ती नहीं करनी है केवल ब्रहम से प्रारंब होती है भग्ती और पूजा करनी है केवल पूर्ण ब्रहम की अब मैं आपको देवी भागवत पहले आपको शिव महापुरान दिखाता हूँ, अब अब देखिए का भक्ता आत्माओ ये देवी भागवत महापुरान, शिव महापुरान, ये शिव महापुरान, इसके अंदर आपको पताच देगा, शिव महापुरान बहसा सटिक सहितम, ये संस्कर्त युक्त है, इसमें संस्कर्त भी साथ है, और ये शिवा भासा टिकोक्तम, टिकाकार है, डाक्टर जर्मानंग तिरपाथी, साहित आयूरवेद जोतिस आचारिये, एम में पी एचडी, डी एम सी ए, ये टिकाकार हैं के, और ये आपके समझत है, इसमें क्या लिखा है, यहाँ देखिएगा, यहाँ से पढ़िएगा, ये संस्कर्त है, और ये हिंदी हिंदी आपको दिखाना चाहूँगा, परले काल में, इदुर से रो, पीछे लवर, एम उनिवर, परले काल में भी शिव पारपती का कभी वियोग ना होने के कारण, ही कासी को अविमुक्त अक्सेतर कहते हैं, प्राचिन काल में शिव जी ने, शिव जी ने, इस अक्सेतर का नाम पहले नंदनवन और बाद में अविमुक्त रखा था, हे देवरशी नारत, आनंदवन में रमन करते हुए शिव पारपती के मन में इच्छा हुई की, इसी दूसरे पुरुष का निर्मान किया जाए, जिसके उपर अपने इस महा सागर को डाल कर हम दोनों सवचंद होकर वैरा कितहरण कर केवल कासी पुरी में निवास करें, कर सकें, वही सदा सब कुछ करें, वही रक्षा करें, वही अंत में और अंत में मेरे अनुगरह से वही श्रिष्टी का समरण भी करें, चिंता रूपी लहरों से चलायमान, चिंता रूपी समंदर को बटवर कर, रजोगन रूपी विदूत, विदूं से विश्ट्रित, करें, अब यहां देखिएगा, यह अपने हिसाब से लगा रखेंगा, ऐसे विचार कर उस सर्वय व्यापक, बगवान ने उसे प्रासक्त के दसमें अंग, यह दसमें अंग देखिएगा, यह ध्यान रखना, दसमें अंग अर्थात योनी में सुधार रूपी आवास का प्रियोग गिया, यह दिखाना चाहते हैं आपको कि यह कहना क्या चाहते हैं, तब उसे उससे तीनों लोकों में सुंदर एक पुरुस हुआ, जो सांत एम सतोगुन से युक्ठ था, गंभीरता में समुद्र के सम्मान था, सम्मान तधा अक्षमा वान था, हे बुनी उस वह पुरुस इंद्रेंट अक्षमणी के सद्रश कांती वाला अर्थात यह था कौन यह देखिएगा जीचे, शीव जी ने कहा, जो पूतर उत्पन हुआ, उसको कहा, सर्वय व्यापक होने से तुम्हारा विश्णू यह परसीद नाम होगा, यह देखिए जानता है, फिर देखिए, सर्वय व्यापक होने से सर्वय व्यापक होने से सीव ने कहा सीव जी ने कहा सर्वय व्यापक होने से के कारण तुम्हारा विश्णु यह परसीद नाम होगा अब इसे सिद्ध हो गया कि सीव जी से विश्णु की उत्पती अभी आपने ये शीव महापुराण में छटे अध्याय को देखा, छटे अध्याय में कि भगवान शीव से और पार्पती के सैयोगता है, पार्पती कौन ये महास सक्ती यानि सेरावाली परकर्ती के द्वारा विश्णों के उत्पती थी, अब सात्मा जाएं, ये संस्कर्त भी साथ है, अब यहां के देखिएगा, ये स्गिंदी देखिएगा, जर्माजी ने कहा कि विश्णों भगवान के सैन करने के बाद उनकी नाभी से एका एक बहुत बड़ा कमल पुरस उत्पन हुआ, कमल पुष्पन, अब ये बिरमहा बता रहा है, लेकिन तुक्ये लगा रहा है, क्योंकि ये स्विंदी था पहले, इसको आप ही नहीं मालू, वो कौन से विश्णों की नाभी से मिला, ये देखिएगा, उत्पन बगवान, सिवने पहले की बादी, जैसे विश्णों की उत्पत्य की थी, दुर्गा और काल के सयोगतअ पहले की बादी, अपने दहने अंग से मुझे उत्पन किया, बर्मा करा कि मेरी उत्पन्ती भी उस काल बर्म से यानि सीव कह रही है सीव रोप महा बर्मा महा विश्णू महा सीव रोप में ये काल ही रहता है मुझे उत्पन किया ये बर्मा जी ने बता कई भक्तात्मा कहते हैं कि जो गीता प्रेस गोरखपुर से परकासित पुस्त के हैं वही विशेशकर आम भक्त समाच उनको सत मानता अथेंटिक मानता है अब आपके सामने ये गीता प्रेस गोरखपुर से परकासित ये उस तक लिखाते हैं शीव महा पुरान संक्सिव सिमाप्रान और यह नीचे गीता प्रैस गोर्खपुर से और इसके छटे ध्य में फिर यही परमान है अब इसी इसी सिमाप्रान का यह छटा ज्याए यह सिमाप्रान अज्धाय नमबर छे उसके बीच से सुना रहा हूँ आप इसको खरीद कर देख भी सकते हो जिससे प्रब्रम के विशे में ग्यान और अज्यान पूर्ण उक्तियों द्वारा इस परकार उपर बताया नुसार विकलब किये जाते हैं उसने कुछ काल के बाद श्रिष्टी का समयाने पर द्वतिय की इठा परकट की उसके बीतर एक से अनेक होने का संकलब उदित हुआ तब उस निराकार प्रमात्मा ने अपनी लीला सकती से अपने लिए मूर्थी आकार की कलपना की वह मूर्थी संपुर्ण एस्वरिय गुणोशे संपन सर्वे ज्ञानी ज्ञान मैस चुब शरूपा सर्व्यापनी सर्वरूपा सर्वदरसनी सर्वकारिनी सब के एक मातर वंधनिया सर्विता सब कुछ देने वाली और संसकर्थियों का केंदर थी उसे सुद्रूबनि इस्वरिय मूर्ति की कलपना करके वह एद्वितिय अनादी अनंत सर्वप्रकासक चिंत सर्वव्यापी और अविनासी परब्रम अंतरहित हो गया ये काल की कला हैं सारी और ये अन्जान लेखक जिनको कुछ ग्यान ने इस काल को ही सब वुपमा दे रहे हैं उस पूर्ण ब्रम के तुल जो मूर्ति रहित परब्रम है अब यहां मूर्ति हो गया और फिर मूर्ति रहित भी है अब ये काल की ही कला है वो क्या बनगा माशिव रूप में आ गया उसकी मूर्थी यहां देखो एद चिंट में आकार भगवान सदाशीव हैं ये काल ही निराकार है और ये ही फिर महाशीव महाविश्णो और महाविर्मा के रूप में ये सब कलाएं करता हैं अर्वाचिन और प्राचिन विद्वान इसी को ईश्वर कहते है जितना जिन को ग्यान है इस काल को ही ये इश्वर कहते हैं उस समय एका की रहकर सविछानुसार प्यार करने वाले उन सदाशीव ने अपने विग्रह से स्वमी एक सवरूप भूता सक्ती की स्रिष्टी के अर्षात वा देवी इसी के सिरीर से निकली वो निकाली थी कूरप नहीं थी उस प्रा सक्ती को पर्धान को पर्धान परकरती देखो पर्धान परकरती गुणवती माया बुधी तत्वा की जन्ने विकार रहित बताया गया है वह सक्ती अंबिका कही गई है और उसी को परकरती ये द्धान से देखना बगतात्माओ यही देवी अध्धा माय यह प्रकर्ति देवी प्रकर्ति सर्वोस्विरी तर्देव जननी यानि तीनों देवताओं की माँ बिर्मा विश्णों महेश की माता नित्या और मुलकार्ण कही सदासी द्वारा प्रगट की गई उस सक्ति की आठ बुजाने हैं अब यह सबता ही सपस्थ हो गया कि यही प्रकर्ति देवी बिर्मा विश्णों महेश की माता है और इसी में फिर आगे आता है कि बिर्मा और विश्णों के उत्पति शिव से हुई यह महाशिव काल है